जरा आपको चमु कश्मीर की तस्वीर भी दिखा देते हैं जहाद पर ज़्यादा तर जगहों पर पारा माइनस में हैं। श्रीनगर से हाल बता रहे हैं हमारे सायोगी अश्रपवानी। पूरे कश्मीर और लद्दाक छेतर में कडाके कि ठंड पड़ रही है। बीती रात पहाडों पर हलकी बरबारी हुई जिससे और तापमान में गिरावट आई है। श्रीनगर की अगर बात करें तो यहां का तापमान रात में मैनस चार डिगरी तक लुड़का जबकि दिन का तापमान भी दो से पांच डिगरी के आसपास ही रहने की आशिंका है। फिलहाल आने वाले दिनों में भी कश्मीर में लोगों को ठंड से राहत मिलने की कोई उमीद नहीं है क्योंकि 30 दसंबर को कश्मीर में मैड डिपार्टमेंट की तरफ से कहना है कि यहां पर और एक ताजा बरबारी हो सकती है जिससे और भी ठंड बड़ेगी। वैसे भी कश्मीर में यह ठंड का मौसम है और इस ठंड के मौसम में फिलहाल लोगों को इस तरह की दिकतों से जूजना पड़ रहा है। अगर पहाड़ी अलाकों की बात करें तो वहां पर तापमान में लगातार गिरावट दर्श की जा रही है और अब लोगों को जो हैं पीने के पाने की दिकत हुई है कि जल के जितने भी सादन हैं वो जो हैं जम गए हैं और उसी तरह बिजली की कटोती लोगों के लिए एक बड़ी समस्या बन रही है जहां तक नए साल और साल के अंत पर होने वाले जिशन की तैयारिया हैं तो कई सारे लोग देश के अलग अलग हिसों से कश्मीर में नए साल का जिशन मनाने के लिए पहुँच रहे हैं और उसके लिए व्यापक इंतिजाम जो हैं जमो कश्मी प बरबारी का मज़ा ले सकते हैं अश्रफवानी स्रीनगर आज तक